Hello all ICSE 2022 aspirants, welcome to my channel phenomenalenglishwithsuman. तो आ गया हूँ मैं मॉव मतलब Merchant of Venice का act 4 scene 1 का 225 के ऊपर के लाइन से। हम्म, 225 तक हमने पहले तीन पार्ट में कंप्लीट किए थे, राइट। उसके बाद से यहाँ पे हम करेंगे आज 225 से लेकर 300 तक। तो हर एक दिन हम 75 लाइन्स करके यहाँ पे, अ, समझ रहे हैं स्टोरी को, वेब सीरीज़ के आकार में समझ रहे हैं, राइट। एक्साइटिंग, अ, बना के पढ़ रहे हैं ताकि ज़्यादा याद रहे। हम्म, कोई भी डायलॉग दिया जाए उससे अगर क्वेश्चंस पुट अप हो तो हमें कोई परेशानी ना हो, राइट। कुछ भी हो जाए बस सीटी बजाते हुए हमें आंसर लिखना है, है ना। तो शाइलॉक मतलब ये जो सीन है ये मतलब कोर्ट ट्रायल का सीन है। एंटोनियो के ऊपर आरोप है कि वो पैसा नहीं दे पा रहा है तो उसे क्या होगा, उसका एक पाउंड फ्लेश लिया जाएगा। शाइलॉक ने क्लेम कर दिया है, right. He is trying to get his forfeiture, right. मतलब फोरफीचर मतलब तो पता ही होगा तुम लोगों को कि अगर मैं एक पेनल्टी जो मुझे देना पड़ता है, अगर मैं कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन करूँ और उसके मुताबिक काम ना कर पाऊँ तो उसे फोरफीचर कहते हैं, जो पेनल्टी मुझे भरना पड़ता है। तो एंटोनियो को वो फोरफीचर भरना है, है ना। शाइलॉक ने क्लेम किया कि मुझे 1 पाउंड फ्लैश ही चाहिए, कुछ भी हो जाए, मैं इससे कम में मानने वाला हूँ नहीं, पैसा मैं नहीं लूँगा, मुझे बस अपना, अ, 1 पाउंड फ्लैश चाहिए, क्योंकि वो तो रिवेंज लेना चाहता है एंटोनियो से, पता ही होगा तुम लोगों को। सो, इसके बाद से हम चालू करेंगे। तो पोर्शिया का एंट्री भी हो चुका है, राइट। पोर्शिया की भी एंट्री यहाँ पे हो चुकी है। तो पोर्शिया अभी किस रूप में आई है यहाँ पे, एक लॉयर के रूप में जिसका नाम है बेल्थजर, राइट। वो अब ये केस लड़ेंगी, राइट। एंटोनियो का जो केस है एंटोनियो की तरफ से वो लड़ेगी। सो पोर्शिया एंटोनियो को जिताने के लिए लड़ेगी, राइट। तो क्योंकि पोर्शिया तो बेसिनियो की वाइफ है अभी, है ना। तो बेसिनियो, आ, की तरफ से अगर लड़ेगी तो अगर बेसिनियो के फ्रेंड को जिताने के लिए लड़ेगी, है ना। तो इस, इसी लिए वो आई है और, उम, केस का ट्रायल शुरू भी हो चुका है। तो अब तक तो केस शाइलॉक के फॉर्म ही जा रहा है, क्योंकि शाइलॉक के पास वो बॉन्ड है, उसमें एकदम सही से लिखा हुआ है कि अगर तुम मुझे पैसे ना दे सको टाइम पे तो मैं क्या करूँगा, मैं 1 पाउंड फ्लैश ले लूँगा। तो इससे तो इसमें कोई दो राय है नहीं कि शाइलॉक एक सही डिमांड कर रहा है, क्योंकि लॉ के मुताबिक डिमांड कर रहा है, ऐसा कुछ अनलॉफुल है नहीं, पर हाँ अनमोरलिस्टिक ज़रूर है, राइट। किसी व्यक्ति को मार देना जस्ट बिकॉज वो पैसे नहीं दे पा रहा है, ये कोई अच्छी बात तो है नहीं, राइट। पर हाँ लॉ के मुताबिक ऐसा ही है, क्योंकि वो तो कॉन्ट्रैक्ट तो उसी ने साइन किया है, उस बंदे ने अगर साइन किया है कॉन्ट्रैक्ट सोच समझ के ही किया होगा, तो अगर अब वो मुकर जाए वो तो लॉ के खिलाफ होगा। तो एंटोनियो को अभी बचाने में थोड़ी दिक्कत है। तो देखते हैं पोर्शिया कहाँ तक ये दिक्कत से उभर पाती है, कहाँ तक एंटोनियो को बचा पाती है, है ना। तो शाइलॉक क्या कहता है, देखो हमने पोर्शिया से सुना था कि लास्ट, अ, लाइंस में उसने बोला था, मतलब पोर्शिया तो अभी बेल्थजर हो चुकी है, <laughs> तो हम बोल सकते हैं कि बेल्थजर बोला था। क्या बोला था बेल्थजर ने?
कि शाइलॉक तुम्हें तो तीन गुना पैसा दिया जा रहा है तो तुम ले लो, अच्छा बात है कि तुम तीन गुना पैसा भी तुम्हें मिल जाएंगे और तुम्हें, तुम ऐसे कुछ, अ, यू नो, क्रूअल काम से भी तुम बच जाओगे, तुम्हें तुम्हारे, यू नो आत्मा के ऊपर कोई बोझ नहीं आएगा, है ना। It won't be a sin to you, so it's better you take that 3 times of the money you had given, right? But Shylock क्या कहता है? When it is paid according to the tenor, it doth appear you are a worthy judge, you know the law. Your exposition has been most sound. I charge you by the law, whereof you are a well-deserving pillar. Proceed to judgment. By my soul I swear there is no power in the tongue of man to alter me. I stay here on my bond. तो क्या कहता है शाइलॉक? तो कहता है कि मुझे ये बॉन्ड जो है, राइट, मैं फाड़ दूंगा अगर मुझे जो मिलना है, मुझे जो 1 पाउंड फ्लेश मिलना है वो मुझे मिल जाए, राइट। आप तो बहुत अच्छे जज हैं, हम्म, आपको लॉ का, लॉ के बारे में बहुत कुछ पता ही होगा, हम्म, तो आप बस मुझे अपना जो लॉ के मुताबिक मुझे जो चाहिए, मुझे जो मिलना चाहिए वो मुझे दिला दीजिए, मुझे और कोई गिले शिकवे है नहीं, बस मुझे जो मुझे मिलना चाहिए वो दिला दीजिए और कुछ नहीं चाहिए, 1 पाउंड फ्लेश ही चाहिए, राइट। सो एंटोनियो कहता है कि ठीक है, सही है, right, most heartily I do beseech the court, right. So Antonio कहता है कि हाँ ठीक है, अ, मैं भी कोर्ट से ये दरख्वास्त करूँगा कि आप ये वर्डिक्ट सुना दीजिए, अभी मुझसे और नहीं सहन होता, इतनी बेइज्जती, इतना कुछ, अब मुझे अभी मरना है तो है, अब क्या करे, मार दीजिए मुझे, कोई मुझे भी कोई गिले शिकवे है नहीं, मैं किसी से कुछ मांगने वाला हूँ नहीं, मैं किसी से भी कोई भी उम्मीद नहीं रखता, मैं किसी से ऐसे भीख नहीं मांगना चाहता कि मुझे, मुझे बख्श दो, मुझे छोड़ दो, ये वगैरह। तो आप मुझे वर्डिक्ट दे दीजिए, मार दीजिए उसको, उसका इंतकाम पूरा करने दीजिए, छोड़िए। तब पोर्शिया कुछ कहने वाली है, देखिए। So why then thus it is, you must prepare your bosom for his knife. तो पोर्शिया कहते ठीक है एंटोनियो, एक काम करो, तुम एकदम बेयर चेस्टेड हो जाओ, ठीक है, एकदम सलमान खान की तरह खड़े हो जाओ, शाइलॉक अब जो करेगा करेगा, शाइलॉक विलन है, राइट, शाइलॉक हो गया छेदी सिंह, तो अब वो जितने छेद करना चाहे <laughs> तुम में छेद करेंगे, ठीक है, कहाँ से करेंगे, चेस्ट के ऊपर से। <laughs> सो शाइलॉक कहते हैं ओ नोबल जज, ओ एक्सीलेंट यंग मैन। तो शाइलॉक तो बहुत खुश हो गया, राइट, शाइलॉक खुश हुआ। तो शाइलॉक खुश होकर क्या कहता है कि आ, तुम्हारे तरह नोबल जज मैंने देखा ही नहीं, क्या एक्सीलेंट आदमी हो तुम यार, दिल खुश कर देता, राइट। शाइलॉक कहता है कि तुमने तो मेरा दिल खुश कर दिया, इतने अच्छे जज हो तुम, और क्या चाहिए मुझे, ठीक है। तो शाइलॉक ये बोलता है। तो इसके बाद देखें So for the intent and purpose of the law hath full relation to the penalty which here appeared due upon the bond. तो शाइलॉक यही कहता है कि आप तो बहुत अच्छे आदमी हैं, बहुत अच्छे जज है। पोर्शिया कहती है कि हाँ ठीक है, मैं तो अच्छी हूँ, पर देखो जो पेनल्टी जहाँ से लिखा गया है ठीक वैसे ही होगा, जितना कुछ यहाँ पे दिया गया है बस हम उसके मुताबिक चलेंगे, कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक चलेंगे। शाइलॉक कहते हैं यस इट्स वेरी ट्रू, एकदम उसके मुताबिक वन पाउंड फ्लेश लेना है, मैं लेके रहूँगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। It's very true O wise and upright जज, मतलब कितने आप अच्छे आदमी हैं, कितने आप नोबल जज हैं। आपकी तरह एक जज अगर हर जगह हो तो दुनिया में तो बस जस्टिस ही जस्टिस होगा, राइट। बहुत कुछ कह रहा है खुश होके। तो अब जाके पोर्शिया, जब शाइलॉक इतना खुश है तो पोर्शिया कुछ कहती है। देखो पोर्शिया क्या कहती है, पोर्शिया कहती है देयरफॉर ले बेयर your bosom. Antonio से कहती है कि ठीक है तुम बस हो जाओ सलमान खान, छेदी सिंह तो तैयार है ही अपना नाइफ लेकर, बस देखते हैं वो कैसे छेद करता है तुम्हें। शाइलॉक कहता है आई इज ब्रेस्ट, आई मतलब यस, कहता है ठीक है एकदम एकदम ब्रेस्ट से ही मुझे लेना है। हम्म, देखना चिकन ब्रेस्ट से, देखना हमेशा अगर चिकन पकौड़े खाना हो तो चिकन ब्रेस्ट से निकालते हैं हम, उस मांस से पकौड़े अच्छे तला जाता है ना, एकदम सॉफ्ट बोनलेस होता है इसलिए। तो शाइलॉक को भी वैसे ही ब्रेस्ट एकदम चेस्ट के अंदर वाला हिस्सा चाहिए, ठीक है। वो कुछ भी तले उससे तो कोई हमें मतलब है नहीं, पर उसे वो चाहिए, हम्म, एकदम चिकन ब्रेस्ट के बदले एंटोनियो का ब्रेस्ट चाहिए यहाँ पे, यही बस फ़र्क है, पर खैर जो भी हो। <laughs> So nearest his heart those are the very words, right. कहता है कि हाँ एकदम दिल के करीब से लेना है और कुछ नहीं चाहिए मुझे। पूछे it is so, are there balance to weigh the flesh. पूछे कहते हैं ठीक है तुम वन पाउंड फ्लेश लोगे वो तो अच्छी बात है, पर वज़न करने के लिए तराजू तो लाए होगे, हम्म, तराजू में तोलना है ना, तराजू है ना तुम्हारे पास। तो पोर्शिया ने कहा। तो अब क्या है कि शाइलॉक तो थोड़ा अभी सोचा कि अच्छा ठीक है, वो कहता है कि हाँ हाँ ठीक है, आई हैव देम रेडी, मेरे पास है तराजू, उसमें कोई प्रॉब्लम वाली है बात नहीं, मेरे पास वेट बैलेंस वगैरह है, मैं उसमें बैलेंस वेट कर लूँगा, कितना है वन पाउंड से कम तो मैं लूँगा नहीं। पोर्शिया कहता है have I some surgeon Shylock on your charge to stop his wounds lest he do bleed to death. बोलছে ठीक है तो कोई डॉक्टर वगैरह बुला लो, सर्जन वगैरह बुला लो, अगर उसके तुम अगर चेस्ट से वो जो मांस है वो निकाल लोगे तो अगर ब्लीडिंग से वो मर जाए तो क्या होगा।
राइट। शाइलॉक बोलता है is it so nominated in the bond? तो बोलते हैं क्या ये वहाँ पे कहा गया है, मेरे कॉन्ट्रैक्ट में है क्या ये? So it is not so expressed. Portia कहती नहीं ये तो नहीं बोला गया है। तो यही तो प्रॉब्लम है कि ये नहीं बोला गया है कि तुम 1 पाउंड फ्लेश तो लोगे बट तुम उसे मार डालोगे, ये तो नहीं बोला गया है। वही तो प्रॉब्लम है ना, ब्लीडिंग वगैरह के लिए तो कुछ कहा नहीं गया कॉन्ट्रैक्ट में, राइट। ना ही जिस बंदे ने साइन किया है उसने बोला है, ना ही जिसने कॉन्ट्रैक्ट बनाया है उसने बोला है, तो उसका क्या? पोर्शिया नॉट एक्सप्लिसिटली कहता, कहती है कि नहीं बोला बिल्कुल नहीं गया कि ब्लीडिंग हो तो क्या होगा, मर जाए बंदा तो क्या होगा, तो इसलिए तुम्हें तो वो उसे बचाना है, तुम तो उसे मार नहीं सकते थे क्योंकि तुमने तो ये कहा ही नहीं कि मैं जान ले लूँगा। शाइलॉक कहता है I can not find it, it's not in the bond. Shylock कहता है कि हाँ मैं, मैं तो ऐसा कुछ मुझे भी नहीं पता, मैंने तो ऐसा कुछ नहीं लिखा बॉन्ड के ऊपर, तो आप क्यों कह रहे हो कि नहीं आ, मुझे सर्जन लाना है, ये लाना है। पोर्शिया कहता है कि अभी एंटोनियो से कह रही है Portia, you merchant have you anything to say, तुम्हें कुछ कहना है एंटोनियो, बोल सकते हो। एंटोनियो कहता है but little I am armed and well prepared, give me your hand Bassanio, fare you well. Antonio कहता है कि मैं नहीं, मुझे तो उतना कुछ कहना है नहीं, बस ठीक है मैं बेसिनियो से गुड बाय कह लूँ, हाथ दो दोस्त मेरे, ये दुनिया ये महफिल मेरे काम की नहीं, मैं अभी जाने वाला हूँ किसी दूसरी दुनिया, ठीक है। एंटोनियो ऐसे कह रहा है और क्या बता रहा है देखो, for here in fortune shows here more kind than is her custom, it is still her use to let the wretched man outlive his wealth, to view the hollow. तो बहुत कुछ कह रहा है देखो, राइट। एंटोनियो ऐसे बोल रहा है कि हाँ मैं तो अभी प्रिपेयर्ड ही हूँ, हम्म, जो अगर मेरे बॉडी से you know 1 pound flesh ले लेगा तो मैं तो मर जाऊँगा, पर क्या है उसमें दुख कुछ नहीं, जो कुछ भी मैंने पाया था मेरे दोस्त के रूप में ही पाया था, मैं बहुत खुश हूँ, मुझे बेसिनियो जैसा दोस्त मिला, ये सब कह रहा है देखो। ये भी गुजारिश वो करता है कि तुम अपने जो वाइफ है, न्यूली वेडेड वाइफ है, उससे कहना कि तुम्हारे पास एक दोस्त था जिसने तुम्हारे लिए अपनी जान दे दी, कितना प्यार करता था तुम्हें वो दोस्त, ठीक है। मैं तुम्हारी जो यू नो मिस्ट्रेस होगी, तुम्हारी जो लेडी होगी जिसे तुम यू नो शादी करोगे और जिसने जिससे तुमने शादी किया था, तो उसे ज़रूर मेरे बारे में बताना, शायद तुम्हारी लेडी लक तुम्हारे लिए काम आए, तुम बहुत खुश हो ज़िंदगी में, यही चाहता हूँ मैं तो। खैर जो भी, I am an unhappy man, मैं इस दुनिया में रहूँ ना रहूँ किसी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सो, यही अच्छी बात है कि मैं बस आज मेरी जो खात्मा होना है बस हो जाए, कोई डेट वगैरह जो भी मुझे है मेरे साथ ही वो you know ख़त्म हो जाए। मेरे दिल में किसी के लिए कोई बुरी चीज़ नहीं है, कोई मेरे लिए भी कोई बुरी चीज़ ना रखे, वही अच्छी बात होगी। सो अगर इस जीव ने मेरे दिल में बहुत ज़्यादा गहराई से अगर नोकीले उस नाइफ को घुसा दी तो मैं शायद ब्लीडिंग ब्लीडिंग से मर सकता हूँ। तो अगर मर भी जाऊँ तो कोई गम नहीं, जो भी मैंने किया था अपने दोस्त के लिए किया था, ठीक है, दोस्त के लिए अगर मरना है तो मरना भी मंजूर है। तो बहुत लिबरल एक मेंटालिटी है एंटोनियो का, बहुत ही देखो दोस्त के लिए अपनी जान भी दे सकता है। ऐसी दोस्ती देखने को तो मिलती है नहीं, एकदम शोले की जय वीरू की तरह दोस्ती है, है ना। तो इसी हम ये चीज़ देख सकते हैं, जब भी बॉलीवुड में ऐसी दोस्ती वाले फिल्म बनाए गए थे तो इसी चीज़ों से, मतलब शेक्सपियर से तो बहुत लोग इंस्पायर हुए हैं, हम लोग जानते ही होंगे, राइट। तुम लोग आज भी बहुत सारे मूवी देखोगे, अगर तुम शेक्सपियर के प्ले पढ़ोगे तो बहुत सारे ऐसे मूवीज़ हैं जिसमें शेक्सपियर प्ले से ऐसी इंस्पिरेशन लिया गया है। ऐसे डायरेक्ट तो नहीं, राइट, पर ऐसे जो प्लॉट्स वगैरह उसमें घुसाया गया है, बहुत सारे ऐसे प्लॉट्स अभी भी मिल जाएंगे तुम्हें बॉलीवुड में, हॉलीवुड में, जहाँ से शेक्सपियर की प्ले से वो इंस्पिरेशन उन्हें मिला है, राइट। तो इस लेवल का वो you know play right था कि you know आज भी उस उनसे लोग कॉपी करते हैं। तो तुम लोग मान ही सकते हो कि जब भी you know Shakespeare को हम पढ़ते हैं, क्यों इतना रेफरेंस, क्यों इतना रेवरेंस हम शो करते हैं, क्योंकि है वो आदमी कुछ और तरीके का था, ऐसा कुछ लिखा था कि आज भी हम पढ़ते हैं तो हैरान रहते हैं कि कैसे लिख सकता है कोई बंदा इतना अपडेटेड कुछ, राइट, इतना ज़्यादा डिटेल में जाकर, राइट। बहुत you know अगर किसी के पास नॉलेज हो हर एक चीज़ में, हर एक फ्लो में, इतना प्रोलिफिक कोई कैसे हो सकता है। तो इसलिए मैं हमेशा चाहता हूँ कि ये जो स्टोरी वगैरह प्ले वगैरह है, हर कोई हर स्कूल में हर you know as में पढ़ाया जाए और बहुत ही बारीकी से पढ़ाया जाए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें सीखने के लिए, राइट। तो इस अगर उस तरह उस इंटरेस्ट को ग्रो किया जाए स्टूडेंट्स में तो स्टूडेंट्स को भी अच्छा लगता है। तो ये बात है। खैर आजकल तो बहुत सब कुछ ऑनलाइन ही हो रहा है, हम्म, शायद एग्ज़ाम भी तुम्हारे <laughs> ऑनलाइन हो, ओमिक्रॉन का जो you know wave आने वाला है तो उससे हो सकता है कि सब कुछ ऑनलाइन हो जाए फिर से। तो खैर जो भी हो, वैसे भी आजकल इंडिया में दो ही चीज़ सही है, एक है म्यूचुअल फंड और दूसरी ऑनलाइन एग्ज़ाम। हर स्टूडेंट तो यही कहेंगे कि ऑनलाइन एग्ज़ाम सही है, है ना। <laughs> तो खैर, तो एंटोनियो ने तो बहुत सारी इमोशनल सी बातें कह दी। तो अब बेसनियो क्या कहते हैं देखो, अब बेसनियो कहता है कि Antonio, I am married to wife, मेरी शादी तो हो गई है, राइट, मेरे, मेरी जो बीवी है वो भी मुझे बहुत प्यारी है, पर तुम मुझे कुम, कुछ कम प्यारे नहीं हो दोस्त, राइट। और, और क्या है, अगर मुझे अपना सब कुछ, मेरी वाइफ, मेरा सब पूरी दुनिया भी तुम्हारे लिए छोड़ना पड़े, अगर अपनी लाइफ भी कुर्बान करनी पड़े तो मैं करूँगा। I give it up all, yes, I would sacrifice them all to the devil here to save you. मैं अपनी पूरी ज़िंदगी, मेरा सब कुछ, मेरा वेल्थ, मेरी वाइफ, सब कुछ कुर्बान कर सकता हूँ अगर तुम्हें बचानी, बचाना हो, क्योंकि तुम मुझे कुछ कम प्यारे नहीं हो, राइट, तुम मुझे सबसे ज़्यादा लाजमी हो। तो ये जो प्यार है, ये जो ब्रोमांस है, राइट, ब्रोमांस बेसेनियो और एंटोनियो का, ये दो तरफा ही है, एक तरफा नहीं है। सिर्फ एंटोनियो बेसेनियो से प्यार करता है ऐसा नहीं है, बेसेनियो भी एंटोनियो को उतना ही चाहता है as a friend. So Portia क्या कहती है देखो, your wife would give you little thanks for that if she were by to hear you make the offer. तो पोर्शिया देखो, अभी वाइफ तो वाइफ होती है ना, वो इस, इसे सुन के उतना खुश नहीं हुई, राइट। पोर्शिया <laughs> बेसेनियो की वाइफ है, वहाँ खड़ी है। जब बेसेनियो कहता है कि मैं अपनी वाइफ को छोड़ दूंगा तुम्हें बचाने के लिए, तो ये बात तो उसे खटक जाती है, राइट। अभी बेसेनियो को तो पता नहीं कि पोर्शिया वहीं पे है और बेसेनियो को वैसे घर भी जाना है, पर उसे वो बात से वो तो बिल्कुल <laughs> वाकिफ़ नहीं है, है ना, इसलिए बेसेनियो ऐसे दावे कर रहा है। अगर वाइफ सामने होती तो शायद नहीं कहता। खैर जो भी है, उसका बैड लक, कर जाके उसे तो आज <laughs> समझ रहे हो ना, समझ रहे हो ना बिल्कुल, तो वही होगा उसके साथ एकदम। सो पोर्शिया क्या कहती है कि अगर तुम्हारी वाइफ ये सुन ले तो वो तुम्हारी इस ऑफर की दाद देगी ज़रूर। तो दाद कैसे देगी वो तो हम <laughs> आफ्टर ट्रायल पता चलेगा हमें, जब वो घर, लोग घर जाएंगे पोर्शिया के। सो ग्रेशियानो वहाँ पे है, तो ग्रेशियानो कहता है I have a wife, right. Gratiano की भी शादी नेरिसा से हुई है, हमें पता है। सो ग्रेशियानो कहता है I have a wife who might protest her love. I would she were in heaven, she could entreat some power to change this courage Jew. को क्या कहता है कि मेरी जो वाइफ है, मैं चाहता हूँ कि वो अभी हेवन में चला जाए, राइट। मैं चाहता हूँ मेरी वाइफ हेवन में चली जाए और उन, उसे कुछ ऐसे डिवाइन पावर प्राप्त हो जो इस जू की माइंड को चेंज कर सके। अभी एक आदमी और, या फिर एक you know human being कैसे जा सकता है हेवन में? एक ही वे है ना, मर के जा सकता है। तो मतलब ग्रेशियानो चाहता है कि वो उसकी वाइफ अगर मर भी जाए, मर भी जाके हेवन में जाके कुछ डिवाइन पावर लेके आए तब भी चलेगा। तब भी अगर जू की माइंड चेंज हो और जू एंटोनियो को छोड़ दे, एंटोनियो बच जाए, तो इससे ग्रेशियानो को कोई ऐतराज़ नहीं है। तो अभी ये बात कहते हुए नेरिसा ने सुन ली। नेरिसा भी तो वहाँ पे है ना क्लर्क के रूप में ग्रेशियानो की <laughs> वाइफ। तो नेरिसा क्या कहती है, it's well you offer it behind her back, the we should make else an unique unquiet house. तो नेरिसा भी कहती है देखो मन ही मन गरजते हुए कि ठीक है तुम ये ऑफर कर रहे हो तो अच्छी बात है कि वो यहाँ पे नहीं है, अगर ये बात वो सुन लेती तो घर उतना क्वाइट नहीं रहता। तो घर क्वाइट नहीं रहता मतलब पता ही है, हम्म, जब शिनचैन की माँ भड़क जाती है क्या होता है, शिनचैन, और घर कांपने लगता है ना। तो नेरिसा भी अगर ये सुन लेती तो क्या होता ग्रेशियानो के घर में वैसा ही कुछ होता। तो वही नेरिसा ने हिंट दे दी, अभी खुल के तो नहीं कह सकती, अभी वो डिस्गाइज में है ना। तो घर जाके इन सब का होगा, जो भी होगा वो हम बाद में पढ़ेंगे, है। खैर जो भी, अभी शाइलॉक क्या कहता है देखो, तो अभी शाइलॉक कहता है, there be the Christian husbands, I have a daughter, would any of the stock of Bar- Barabas had been her husband rather than a Christian? We trifle time, I pray thee pursue sentence. तो क्या कहता है, राइट, एक क्रिश्चियन हस्बैंड को अगर शादी कर लो तो क्या मिलता है तुम लोगों को? क्रिश्चियन हस्बैंड को, हस्बैंड से शादी करके कुछ मिलता है? मेरी, मेरी भी एक डॉटर है, मेरी भी एक लड़की है, मेरी भी एक यू नो डॉटर है, तो मैं चाहता हूँ कि वो बारबसस डिसेंडेंट्स, मतलब एकदम से जाकर कोई बर्बर, मतलब तुम लोगों को तो पता ही होगा बर्बेरियन मतलब क्या होता है। बर्बेरियन मतलब जो लोग के पास अपना घर या फिर अपनी कोई कल्चर वगैरह ये नहीं होता है, ज़्यादा बहुत ज़्यादा क्रूअल से होते हैं, उनको कहा जाता है, राइट। सो शाइलॉक चाहता है क्रिश्चियन से जाके शादी करने से अच्छा कुछ ऐसे बर्बेरियन टाइप कुछ लोगों से शादी कर लो तो भी चलेगा, राइट, बर्बेरियन, राइट। तो कहता है कि तुम जाके ऐसे कुछ लोग से शादी कर लो जो क्रूअल है, जो मतलब एकदम इंसान के जैसे है ही नहीं, वो भी बेहतर होगा एक क्रिश्चियन से शादी करने से, right. We are wasting time, please deliver the sentence. Shylock कहता है कि जल्द से जल्द ड्यूक जी आप सेंटेंस सुनाइए, आप हुक्म कीजिए, मैं अपना जो वन पाउंड फ्लैश है वो ले लूँ, ठीक है। तो वो तो उतावला हो रहा है शाइलॉक अपना, राइट। शाइलॉक को बस अपने वन पाउंड फ्लैश से मतलब है और कुछ नहीं चाहिए उसे। तो शाइलॉक कहता है ये सब छोड़ो, किससे शादी करना है नहीं करना है बाद में सोचेंगे, वक्त ज़ाया ना करो, बस मुझे मेरा वन पाउंड फ्लैश दे दो। सो अभी पोर्शिया क्या कहती है देखो, a pound of that same merchant's flesh is thine, the court awards it and law doth give it. तो क्या कहती है, ये एकदम सही पकड़ा है तुमने, ये जो वन पाउंड फ्लैश है ये तुम्हें मिलेगा, इस मर्चेंट का one pound flesh is yours, thine मतलब योर्स, तुम्हारा ही है, तुम्हें मिलेगा। और ये कोर्ट तुम्हें ये अवार्ड देती है, मतलब तुम ले सकते हो, लॉ के मुताबिक तुम इसे तुम्हारे अपने हक से ले सकते हो, ठीक है। तो अब क्या है, शाइलॉक क्या कहता है देखो, मोस्ट राइटफुल जज, ओह आपने क्या जजमेंट दिया है, आप एक इंसान नहीं है, आप तो महापुरुष है, राइट। बेल्थजर को कह रहा है कि आप पुरुष नहीं है, आप महापुरुष हो। पोर्शिया <laughs> कहती है कि and you must cut this flesh from off his breast, the law allows it and the court awards it. तो पोर्शिया ने ये भी कहा कि हाँ एकदम चेस्ट के करीब से ही लेना, लॉ ने अलाउ किया है, कोर्ट ने अवार्ड दी है, चलो ले लो, तुम्हारा ही है, अपना ही माल समझो। शाइलॉक कहता है मोस्ट लर्नेड जज, हाँ हाँ आप क्या जज हो यार, दिल खुश कर दिया आपने, राइट। शाइलॉक कहता है रेडी हो जाओ एंटोनियो, अब तो मेरी बारी है।
तो फाइनली पोर्शिया क्या कहती है, देखो, tarry a little, tarry a little, wait a minute, right? Tarry मतलब वेट। तो पोर्शिया कहती है ठहरो ठहरो, हम्म, ओहो रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना, पोर्शिया कह रही है। <laughs> तो थोड़ा रुक जाओ, क्या है, there is something else, right? This bond doth give thee here no jot of blood. तो कहता, कहती है कि थोड़ा रुक जाओ, रुको ज़रा, सब्र करो, इस बॉन्ड में ये तो नहीं लिखा है कि तुम ब्लड ले सकते हो, राइट? जस्ट लिखा है तुम 1 पाउंड फ्लेश ले सकते हो, पर ये बात कहीं पे नहीं लिखा है कि तुम ब्लड भी ले सकते हो। तो अगर ब्लीडिंग हुई और ब्लीडिंग से ये मर गया तो तब जाके 1 drop of Christian blood, the lands and goods are by laws of Venice confiscate unto the state of Venice. तो क्या होगा, एक बूंद भी, एक कतरा भी अगर खून गिरे उसके बॉडी से, तो वेनिस के लॉ के मुताबिक वेनिस के किसी सिटीजन को चोट पहुंचाने के लिए तुम्हारा जो वेल्थ है, तुम्हारे जो घर बार कारोबार जो कुछ है, लैंड वगैरह, ये सब कुछ जब्त हो जाएगा। ये सब कुछ वेनिशियन लॉ के तहत स्टेट के पास आ जाएगा। ये बात समझ लो। तुम, अ, जो 1 पाउंड फ्लेश लेना है तुम्हें वो ले सकते हो, अगर एक भी कतरा बूंद, एक भी, अ, यू नो बूंद का ब्लड का जो कतरा है वो गिरा तो बस तुम गए, वेनिशियन लॉ तुम्हें छोड़ेगा नहीं। तो देखो ट्विस्ट आ गया है, राइट? सो ये ट्विस्ट के ट्विस्ट तक ही हम पढ़ेंगे आज, राइट? सो ट्विस्ट आ चुका है, तो इसके बाद जल्दी से हम नेक्स्ट वीडियो लाएंगे, राइट? यहाँ तक अच्छे से पढ़ना, राइट? वीडियो को अगर, अ, रिवाइंड करके देखना हो ज़रूर देखना, राइट? कोई भी क्वेश्चन हो तो, अ, डेफिनेटली कमेंट में पूछना। और तुम्हारे जो icse का जो क्वेश्चन है, मतलब, अ, अभी सेमेस्टर 2 का जो एक मॉडल क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा, दिया गया है ऑलरेडी, तो उसका भी आंसर्स मैं बहुत ही जल्द लाऊंगा, राइट? तो डेफिनेटली कमेंट में लिखना, राइट, कितना उन लोग और क्या-क्या चाहिए, ताकि मैं ऐसे ही बहुत मज़ेदार वीडियोस, यूज़फुल वीडियोस तुम्हारे लिए ला सकूँ। Thanks a lot, stay tuned, पढ़ते रहो, खुश रहो।